हेलो दोस्तों, मैं शहबाज greatiq में आप सभी का स्वागत करता हूं। रेलवे की तरफ से दो बड़े इंपॉर्टेंट नोटिस आ चुके हैं, एक एज रिलैक्सेशन को लेकर और दूसरा टेक्नीशियन की वैकेंसी को लेकर और, और ग्रुप डी को लेकर भी एक बहुत बड़े न्यूज़ की अपडेट आई है जिसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो railway alp में जो है बहुत ज़्यादा उथल-पुथल चल रही है अभी, ठीक है। एक तरफ तो जो है रेलवे आश्वासन देने की कोशिश कर रहा है पूरी बच्चों को, टेक्नीशियन की वैकेंसी ऐड कर देगा, जल्दी ग्रुप डी भी आएगा, ठीक है। और दूसरी तरफ जो है बच्चे इस बात पर अड़े हुए हैं कि सबसे पहले जो है हमारा जो alp है उसकी वैकेंसी बढ़ा दी जाए, जिसके लिए पटना में आप देख भी सकते हैं कि प्रदर्शन हो रहा है, काफ़ी सारे बच्चे सड़कों पर आ चुके हैं इस चीज़ को लेकर। तो काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ को जो है हाईलाइट हो चुका है कि alp की वैकेंसी बढ़नी चाहिए। मगर आज हम जो है डिस्कशन करेंगे कि जो छात्रों की सबसे बड़ी जीत हुई है कि एज रिलैक्सेशन मिल चुका है और टेक्नीशियन की वैकेंसी पर सबसे बड़ी अपडेट आ चुकी है, और alp से रिलेटेड और ग्रुप डी से रिलेटेड जितने भी डाउट हैं वो आपको इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा। एक एक करके मैं दोनों नोटिस के बारे में समझाऊंगा, ऑफिशियल वेबसाइट पर भी दिखाऊंगा कि कहां पर आपको ये नोटिस देखने को मिल सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ बताना चाहूंगा कि alp की तैयारी जो कर रहे हैं या रेलवे की तैयारी, उन सभी के लिए एक बड़ी खबर है कि टेस्ट बुक पर जो है मॉक टेस्ट की अभी एक सेल चल रही है, 30 और 31 जनवरी के लिए बस ये सेल है। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, जो पास प्रो है टेस्ट बुक का ये 269 का मिल रहा है। अगर आप greatiq का कूपन कोड अप्लाई करते हैं तो 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। इसके साथ साथ जो है हर एक लकी विनर को बहुत अच्छा चांस है, एक घंटे में जो है वो हर एक घंटे में जो है मोबाइल जीत सकते हैं अगर greatiq का कूपन कोड अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है, बाकी टर्म्स एंड कंडीशन के लिए जो है मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, वहां जाके चेक कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा ऑफर चल रहा है, काफी सारा टेस्ट है इसमें, तो आप चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे जो नोटिस आया, सबसे पहले हम इसकी बात करेंगे टेक्नीशियन का नोटिस जो है उसके बारे में डिस्कशन करते हैं, ठीक है। देखो तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि जो पहला जो नोटिस आया था वो 20 जनवरी को आया था, ठीक है, जिसमें alp की वैकेंसी के बारे में बात की गई थी। अभी इसमें क्या लिखा है कि RRB are currently in the process of finalising the release of another centralised employment notification, यानी आरआरबी ने जो है ये साफ कर दिया है कि टेक्नीशियन की वैकेंसी जो है वो आने वाली है। ये इस चीज़ को बहुत ज़्यादा प्लान कर रहे हैं, बहुत जल्द ही जो है आप देख सकते हैं आने वाले टाइम में जो है आपको बहुत अच्छी अनाउंसमेंट कर दी जाएगी। देखो अब ये चीज़ क्या है, ये ऑफिशियल है, ये ऐसा नहीं है कि हम लोग आपस में डिस्कस कर रहे हैं, ये ऑफिशियल रेलवे की वेबसाइट पे आया है कि टेक्नीशियन की वैकेंसी बहुत जल्दी आ जाएंगी और बहुत जल्दी जो है इसको ऐड कर दी जाएंगी, और जो उसका क्राइटेरिया रहेगा, जो इसमें एज रहेगी, वो सब जो है आने वाले नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं। दूसरा सबसे बड़ा अगर मैं नोटिस की बात करूँ तो आप यहाँ देख सकते हैं ये एज रिलैक्सेशन को लेकर मैं आपको डायरेक्ट वेबसाइट पर लेकर चलता हूँ, ठीक है। आप इसको जो है डायरेक्ट सिलीगुड़ी की जो वेबसाइट है आरआरबी सिलीगुड़ी, इसमें जब जाएंगे तो आरआरबी सिलीगुड़ी में आप साफ देख सकते हैं, यहाँ पे ये बिल्कुल अभी अभी जो है रात ही अपडेट हुआ था, ठीक है, उनतीस एक का ये अपडेट है। यहाँ पर जो है अपडेट डाला है इन्होंने एज रिलैक्सेशन को लेकर।
तो इसमें क्या लिखा है, जो एज रिलैक्सेशन है, अब एज लिमिट कितनी कर दी गई है, 18 साल से लेकर 33 साल तक एज लिमिट कर दी गई है अब एएलपी के एग्जाम के लिए, ठीक है। और बाकी आप देख सकते हैं ओबीसी की, एससी एसटी की जो है वो डेट ऑफ बर्थ जैसे रहता है एज रिलैक्सेशन उसी तरीके से दे रखा है, ठीक है। तो 18 से 33 साल यहाँ पे कर दी गई है एज लिमिट अगर आप देखेंगे। मगर यहाँ पर एक नोट डाल दिया गया है कैंडिडेट विद एज रिलैक्स्ड, जिनको एज रिलैक्सेशन ही चाहिए, मतलब जो मान लीजिए पहले 30 साल तक रहती थी 18 से 30, तो जो अगर एज रिलैक्सेशन वाले कैंडिडेट हैं जो एज 30 से ऊपर हो चुके हैं उनको एज रिलैक्सेशन चाहिए, उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट नोटिस यहाँ पे लिखा हुआ है कि इकतीस एक फॉर्म सबमिट करना है, एप्लीकेशन सबमिट करनी है। तो ये दूसरी सबसे बड़ी जीत थी स्टूडेंट की कि यहाँ पर दो नोटिस आ चुके हैं एज रिलैक्सेशन को लेकर और दूसरा जो है टेक्नीशियन की वैकेंसी को लेकर। अब सबसे बड़े न्यूज़ है कि जो मीटिंग हुई थी कल, उसमें ग्रुप डी को लेकर क्या चर्चा हुई है, ये भी स्टूडेंट के लिए काफी एक कह सकते हैं काफी बड़ी जीत है। ग्रुप डी के ऊपर जो है साफ नोटिस में कह, ये कल मीटिंग में कह दिया गया है कि ग्रुप डी की वैकेंसी जो है वो बहुत जल्द ही आएंगी और इसी साल 2024 में आएंगी, ठीक है। अभी क्यों नहीं आ रही है, अभी क्या नोटिफिकेशन है, अभी ये जवाब दिया गया है कि जो पिछली वाली जो वैकेंसी थी वो अभी प्रोसेस में चल रही है, क्योंकि वैकेंसी बहुत ज़्यादा थी, 1,03,000 के आसपास वैकेंसी थी, तो वो प्रोसेस में चल रही है। लगभग लगभग ऐसा माना जा रहा है कि फरवरी के आसपास तक उसका प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और फरवरी के बाद जो है जितनी भी वैकेंसी वैकेंट होंगी उन सबको कैलकुलेट करके और इस साल के अंदर जो है आपको ग्रुप डी का नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। तो अपनी तैयारी को इस चीज़ को लेकर तो बढ़ा दीजिए, बिल्कुल निश्चिंत रहिए। इस साल आपको RPF, SI constable, group D और ALP, ALP technician जी ये वाली वैकेंसी देखने को मिल रही है। यहाँ तक तो हमने डिस्कशन कर लिया कि हमारा जो नोटिस आया था वो दोनों नोटिस जो थे एज रिलैक्सेशन का, टेक्नीशियन का और ग्रुप डी पे क्या चर्चा की गई थी, ठीक। अब अभी डिस्कशन जो है बात की जा रही है, कल मीटिंग में एक मुद्दा उठा था कि एएलपी की जो वैकेंसी है जो पाँच हज़ार छह सौ छियानवे है, क्या वो वैकेंसी बढ़ सकती है? तो बोर्ड का जवाब ये था इस चीज़ को लेकर कि ऑलरेडी पहले सिर्फ इकतीस सौ, तीन हज़ार सौ जो सीट थी उसको बढ़ाकर जो है 5600 सीट्स जो है वो की गई हैं, पाँच हज़ार छह सौ छियानवे, ठीक है। और ऐसा भी हो सकता है कि हर साल वैकेंसी आई जाए, मगर स्टूडेंट जो है इस चीज़ को लेकर बड़े खफा हैं, बड़े नाराज़ हैं, वो अपना धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। यहाँ देख सकते हैं आप पटना में, ठीक है, आज भी 30 तारीख को जो है ये एक संवैधानिक तरीके से एक पीसफुल अपना प्रोटेस्ट कर रहे हैं इस चीज़ को लेकर कि इतने टाइम से जो है लगभग आप कह सकते हो कि 5 से 6 साल वेट करते हैं स्टूडेंट इस चीज़ का, ठीक है। लास्ट 2018 में आई थी, अभी 2024 चल रहा है, इतना वेट करते हैं तो मतलब वो उम्मीद करते हैं बोर्ड से कि काफ़ी सारी वैकेंसी आएंगी, ठीक है। जैसे पिछली बार भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे साफ साफ आप स्क्रीन में देख सकते हैं कि पिछली बार क्या हुआ था कि वैकेंसी आई थी, बाद में वैकेंसी को अपडेट कर दिया गया। इसी तरीके से पिछली बार जो है कट ऑफ भी रिवाइज आई थी। मतलब ऐसा लगता है कि एएलपी के एग्जाम्स में जो है थोड़ा सा ये पैटर्न रहता है कि पहले आता है और उसके बाद फिर रेलवे में दोबारा कुछ ना कुछ अपडेट एएलपी का लेके जरूर आता है, ठीक है। तो इस चीज़ को लेकर आप जो है थोड़ा सा जो है निश्चिंत रहिए कि जो है टेक्नीशियन की वैकेंसी बहुत जल्दी ऐड हो जाएंगी। मगर स्टूडेंट जो है अपने डिमांड कर रहे हैं पूरी पूरी बोर्ड से कि थोड़ी एएलपी में भी वैकेंसी बढ़ा दी जाए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कम है, स्टूडेंट बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। पिछली बार इतनी ज़्यादा थी तो इस बार भी थोड़ी और बढ़नी चाहिए।
तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको लगभग इस चीज़ में जो है जो दो नोटिफिकेशन आए थे ये समझ में आ गए होंगे। अगर आपका कोई डाउट है तो वो कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, all the best, take care.